हेलो एवरीवन, एक सेक्टर में काफी मोमेंटम मिल रहा है, पूरे सेक्टर के stocks में ही मोमेंटम है, किसी में ब्रेकआउट है, किसी में ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट है। तो उस स्टॉक के हम तीन बेस्ट स्टॉक डिस्कस करेंगे। और वैसे आज आपने देखा होगा फ्री Telegram Channel पर हमने फिन निफ्टी का आपको हीरो जीरो ऑप्शन दिया था, उसमें प्रॉफिट भी देखने को मिला। वैसे आज ज़्यादा मोमेंटम नहीं था, आप देखोगे डेली के चार्ट पर ये कुछ ज़्यादा मोमेंटम नहीं था, फिर भी उसके बावजूद वहाँ पर आपको प्रॉफिट दिखाया। और हम मैंने जो स्मॉल प्रॉफिट बुक किया था वो भी आपको आ, उसकी शॉर्ट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी थी। तो I hope कि आपने भी जो ऑप्शन ट्रेड करते हैं तो उन्होंने प्रॉफिट किया होगा, क्योंकि फ्री Telegram Channel पर मैंने आ, वो लेवल दिए थे और मैंने Twitter पर भी डाल दिए थे। बट आज हम वो डिस्कस नहीं करेंगे फिन निफ्टी का, हम एक सेक्टर के तीन ऐसे स्टॉक डिस्कस करेंगे जिसमें है अच्छा ब्रेकआउट और साथ में मोमेंटम। वैसे आप सबको पता ही होगा कि आज तो ट्यूसडे है 26 April, कल 26 को वेडनेसडे को मिड वीक Breakout stocks भी आएंगे। तो वो मिड वीक ब्रेकआउट स्टॉक मेरे ऑलरेडी ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं कल के लिए भी। तो बस उसमें मैं देख रहा हूँ कि किस में ब्रेकआउट आता है, तो वो फिर मैं मिड वीक Breakout stocks में आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो आज पहले हम एक सेक्टर को डिस्कस कर लेते हैं। एक सेक्टर है रेलवे सेक्टर। तो रेलवे सेक्टर में मैंने अपने फ्री Telegram Channel पर भी आज आपको डाल दिया था कि आज रेलवे stocks में फोकस है, तो मोमेंटम भी हमें देखने को मिला। तो जैसे फर्स्ट स्टॉक आप देखो रहे हो कि आर वी एन एल, इस स्टॉक को देखिए आप, पहले स्टॉक के चार्ट को समझिए। जैसे पहले यहाँ पे आप देखिए कि मोमेंटम बना या वन साइड बना, और यहाँ पर ऊपर के लेवल पर जब हमने कई बार लाइव स्ट्रीमिंग करी तो यहाँ पर काफ़ी मेरे पास क्वेश्चन आ रहे थे कि बाय करें, तो मैंने उनको ये करा था कि अभी डिप में बाय करो, क्योंकि जब एक प्राइस मोमेंटम देता है वन साइडेड, उसके बाद प्राइस एक्शन में हमें कुछ देखने को मिलता है, उसके बाद फिर दोबारा स्टॉक चलता है। तो यहाँ पे देखिए कि ये दो राउंडिंग पैटर्न वाले, उसके बाद फिर अब इसमें ब्रेकआउट, काफी बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। तो इसमें अब एंट्री कैसे करें? ऑलरेडी ये देखिए ऑलमोस्ट ये 40% तक इस वीक में चल चुका है। तो कई बार जैसे मेरे पास वीडियो बनाने का टाइम नहीं होता लाइव मार्केट में, तो मैं आपको वहाँ पे फ्री Telegram Channel पर अपडेट दे देता हूँ। तो आज ऐसे अपडेट दे दिया था कि वहाँ पे रेलवे stocks में फोकस करिए। तो अब इसमें इस स्टॉक में तो फ्रेश एंट्री नहीं बन रही, बट दो जो स्टॉक अभी डिस्कस करूंगा उनमें भी एंट्री है। इसमें भी आप एंट्री कर सकते हो, डिप में एंट्री कीजिए, जैसे 90 80 के पास टू पार्ट्स में एंट्री कीजिए, एक 90 के आसपास नीचे। तो इसमें जितना डिप में एंट्री करोगे बेटर रहेगा, क्योंकि अगर ये प्राइस यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये ब्रेकआउट है, अगर ये रीटेस्ट करके वापस चल जाए, रीटेस्ट के इस लेवल के आसपास आ जाए, तो वो बहुत बढ़िया बेस्ट एंट्री रहेगी।
तो टारगेट इसमें आप टारगेट मत बांधिए, इसको थोड़ा सा टाइम दीजिए, स्टॉक को बड़े टारगेट के लिए जाइए, इसको मल्टी बैगर बनने दीजिए। ये अभी जैसे 100 का प्राइस है, इसको 200, 300 मल्टी बैगर बनने दीजिए, मल्टी बैगर प्रॉफिट के लिए जाइए। तो जो इसी सेक्टर का दूसरा स्टॉक है, और गाइस आपने देखा होगा कि अभी मैं आपके लिए वीडियोस कंटिन्यू कर रहा हूँ डेली डेली आपको Breakout stocks दे रहा हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इसको कंटिन्यू करूं, वैसे मैं इस वीक आपको ये डेली दूंगा stocks, डेली इसमें वीडियो आएगी। अगर मुझे लगा कि आप सबका प्यार मिलता रहा, वीडियो में लाइक मिलते रहे, तो फिर मैं आगे भी कंटिन्यू करता रहूंगा। तो आई होप कि आप वीडियो को लाइक जरूर करते रहोगे। अभी दूसरा इसी सेक्टर का स्टॉक है, जैसे ये रेलटेल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। तो इसमें देखिए, इसमें क्या है कि इसमें भी ये राउंडिंग पैटर्न बना, फिर ये एक तरह का ये कप और हैंडल पैटर्न का यहाँ पर ब्रेकआउट है, या आप यूं कह सकते हैं कि ये ट्रेंड लाइन, ये चैनल का भी ब्रेकआउट है। ये ये यहाँ पे देखिए वीकली चार्ट है। अभी आप इसको डेली के चार्ट पे देखोगे तब आपको और क्लियर आएगा कि यहाँ पर ये टू डेज से इसमें मोमेंटम है और ये डेली के चार्ट पर टू हंड्रेड ईएमए को भी क्रॉस कर रहा है। तो इसमें भी आप थोड़ा सा अगर इस प्राइस पर भी एंट्री कर सकते हो, ये इसका भी रेजिस्टेंस लेवल पर ही है 116 के पास, इसके ऊपर कंटिन्यू करता है तो देन इसमें टारगेट रहेंगे आपके 134 से लेकर, ये आपके टारगेट रहेंगे 134 से लेकर 144 और फर्दर आगे आपको फिर ट्रेल करते रहना पड़ेगा अपना स्टॉप लॉस। और अगर इसमें डिप भी आ जाता है तब भी आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर ये डिप आपको 105, 4, 110 के आसपास में मिल जाता है तो वहां पर भी आप इसमें एंट्री कर सकते हो। और एक और स्टॉक देखिए इसी सेक्टर का मैंने आपको पहले भी दिया था एक बार, I R F C, ये ट्वेंटी सिक्स सताईस के लेवल पर दिया था और इसके टारगेट थे थर्टी वन, थर्टी सेवन और ये उस टाइम की बात है नवंबर 16 2022। और इसके देखिए बड़ी जल्दी टारगेट आ गए थे, साथ के साथ ही टारगेट आ गए थे और ये उनतीस नवंबर 2022 को इसके सेकंड टारगेट आ गया था, 37 का ही इसका हाई बना था और वहीं से वापस आ गया था। तो ये इस स्टॉक में अब देखिए कि फिर से ट्रेंड रिवर्सल हमें देखने को मिल रहा है। ये डेली का चार्ट, पहले आप इसका वीकली चार्ट देखिए। तो ये आप इसका वीकली चार्ट देखिए कि जहां पहले इसको रिकमेंड किया था 27 के आसपास, वहां से 37 बड़ी फास्ट वन साइडेड चला गया था। उसके बाद दोबारा फिर देखिए कि ब्रेकआउट जो अभी हम आरवीएनएल के स्टॉक में डिस्कस कर रहे थे, सेम चीज हमें इसमें देखने को मिल रही है कि जो मैं अभी कह रहा हूँ कि रीटेस्ट, ये ब्रेकआउट आया था, ब्रेकआउट के बाद अब ये रीटेस्ट इसने किया, रीटेस्ट के लेवल के पास अब ये राउंडिंग पैटर्न बनाता जा रहा है। आप कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ऐसे कौन से स्टॉक दिखाई दे रहे हैं जिसमें राउंडिंग पैटर्न है। कि राउंडिंग पैटर्न का लॉजिक ये होता है कि प्राइस नीचे आया है, अब नीचे से दोबारा ऊपर जा रहा है, पर स्लोली स्लोली ऊपर जा रहा है, थोड़ा नीचे जाता है, नीचे से फिर मोमेंटम आता है, तो वो राउंडिंग पैटर्न बनता है। तो ऐसे stocks आपकी नज़र में है, उनको आप फोकस रखिए अपने, और मुझे कमेंट करके भी बताना कि कौन से ऐसे stocks हैं जो आपको राउंडिंग पैटर्न दिखाई दे रहे हैं।
मैं आपको रिप्लाई ज़रूर ज़रूर दूंगा कमेंट करके। और अब इसके आगे टारगेट डिस्कस करने से पहले आपको ये भी आपने मुझे बताना है कि ये तो जैसे रेल, अभी ये रेलवे सेक्टर के stocks में काफ़ी बूम है, ऐसा आपको कौन सा और स्टॉक लग रहा है जो आने वाले दिनों में सेक्टर बूम कर सकता है? और रेलवे सेक्टर के ये तो अभी हम तीन स्टॉक डिस्कस कर रहे हैं आज, आरवीएनएल, रेलटेल और आरएफसी। इसके अलावा इस सेक्टर के stocks आपको कौन से बेटर लग रहे हैं? जैसे मैंने आपको एक टीडब्ल्यूएल दिया था पहले, ये टीडब्ल्यूएल देखिए आपको कई बार कमेंट किया हुआ है। अभी हाल ही में 200 के लेवल पर आपको ये chart of the week में भी दिया था और ये 200 वाला ये भी देखिए 350 तक हो गया। उससे पहले भी आपको ये यहाँ पर दिया था 62 के लेवल पर और फिर करीब 100 के पास। तो ये आपको two three times chart of the week video में भी आपको रिकमेंड किया। I hope कि आपको इस chart of the week video में भी बेनिफिट होता होगा। तो अब बात कर लेते हैं हम आईआरएफसी। तो आईआरएफसी को आप देखिए यहाँ पर, अभी इसमें आपको एंट्री कैसे करनी है, इसमें भी आप एंट्री थोड़ा, अगर आपको नीचे डिप मिल जाता है ट्वेंटी ने एक दो पॉइंट नीचे मिल जाता है तब भी आप एंट्री कर सकते हैं, कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। और इसमें टारगेट रखिए आप थर्टी फोर से लेकर थर्टी सेवन तक के इसमें आप टारगेट रखिए। अगर आप स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं तो ये स्टॉप लॉस रहेगा जो अभी लास्ट स्विंग इसका लो था ये ट्वेंटी फाइव का। बट मैं ये कहूँगा कि अगर आप इसको पोजिशनली थोड़ा लॉन्ग टाइम होल्ड करते हो तब भी बेटर है। और नीचे ये लेवल आते हैं कभी भी वन ये ट्वेंटी टू के, तब वहाँ पर भी आप ऐड कर सकते हो। तो ऐसे stocks को आप एक बार लेके बैठना होता है, टाइम देना पड़ता है, तभी आपको बड़ी रिटर्न देखने को मिलती है। तो गाइज मुझे कमेंट करके बताना है कि मैं डेली वीडियो आपके साथ ब्रेकआउट आपके साथ शेयर करता रहूं या नहीं करूं। और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और मुझे बताना है कि आपको मेरी वीडियो में क्या बेस्ट लगता है। और साथ में वीडियो का डिस्क्लेमर रहेगा कि प्लीज़ कोई भी एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह लीजिए और अपनी सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए। आपको कॉन्फिडेंस आए तभी एंट्री लीजिए। I hope कि आपको वीडियो से आज कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।